कई बार कुछ ऐसी वीडियोस होती हैं जो दिल, दिमाग, पूरे शरीर को झकझोर कर रख देती हैं। आप में से कई ऐसे बच्चे हैं जो हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं, पढ़ाई करते हैं, यही सोचकर कि भविष्य में क्या बनना है, डॉक्टर बनना है ना। मोटिवेशन कई बार नहीं मिल पाता है कि क्यों बनना है, किस लिए बनना है, और बनना भी है तो किसके लिए बनना है। ये वीडियो मेरे ख्याल से आप में से कई बच्चों ने ऑलरेडी देख, देख रखी है। मेरे पास ये कल आई थी, मैंने इसको देखा तो मैं चाहता था कि ये वीडियो जो है आप सभी देखें। जिन्होंने देख ली अच्छी बात है, आपको एक पॉजिटिव, पॉजिटिविटी मिली होगी ये देखने के बाद में कि दुनिया में ऐसे बच्चे भी हैं, दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जिनको सारी चीज़ें नहीं मिलती है, फिर भी वो लड़ झगड़ कर अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए लगे रहते हैं। जिसमें से ये एक बच्ची हिंदी मीडियम से बिलोंग करती है, पढ़ाई कर रही है, कुछ भी नहीं है, घर बाहर सब कुछ उखाड़ दिया है, पढ़ाई कर रही है वो नीट की। सुनिए इसकी बात।
पढ़ाई करती हैं आप? क्या बनना चाहती हैं?
डॉक्टर।
डॉक्टर बनना चाहती हैं। इलेवेंथ में बायोलॉजी लेके पढ़ रही हैं आप?
हाँ, बायोलॉजी क्लियर इलेवेंथ में। अभी तो फ्यूचर भी टूट गया, मतलब नया घर नहीं ले सकते ना हम कहीं पे, यहाँ पे कहीं पे जगह नहीं है।
आपका तो घर टूट गया अभी।
म-, मम्मी पापा उतना कमाते नहीं है कि जो हम कहीं किराए से रह सकें, तो रात भर हम यहाँ फुटपाथ पर रह रहे थे। और एक, एक कोठी से एक आंटी आई थी, उन्होंने खाना दिया था, वो भी मतलब एक रोटी, दो रोटी थी और थोड़ी सी दाल थी, बस वही खा के आई, रात भर सो रहे थे रोड पे।
सुबह से कुछ नहीं खाया?
सुबह से तो बस यही चाय पिए खरीद के सुबह के बस, और तोड़ दिया, यहाँ से सामान भी नहीं लेने दिया वहाँ।
अ, ठीक है, कुछ इमोशनल्स हो जाते हैं, इमोशन में आ भी जाते हैं, कईयों को सुनने में भी अलग सा लगेगा कि इमोशनल हो जाएंगे ये सुनने के बाद भी। कुछ ऐसे होते हैं जिनका स्ट्रांग भी होते हैं अंदर से, लेकिन बात यहाँ पर स्ट्रांग और इमोशन की नहीं है। बात यहाँ पर जो है वो ये है कि आप कितनी भी कठिन परिस्थिति क्यों ना हो, आप अपने लक्ष्य से भटक नहीं रहे हैं। आज भी कई बच्चों के पढ़ते पढ़ते, पढ़ाई, पढ़ाई करा रहा हूं, पढ़ते पढ़ते मैसेज आते हैं, सर हम बहुत पुअर हैं, <clears throat> सर हमारे लिए ये बैच लेना पॉसिबल नहीं है, सर आ, बहुत सारी चीजें हैं, है ना। ये चीज मैंने पहले भी बोली है कि हम अगर गरीब पैदा हो रहे हैं, या किसी और ने बोली है, मैं जस्ट उनकी, उनकी बातों को आगे फॉरवर्ड कर रहा हूं कि अगर हम पैदा गरीब हो रहे हैं, इसमें हमारी कोई वो नहीं है, लेकिन अगर हम मर गरीब रहे हैं तो इसमें ये हमारी सबसे बड़ी मिस्टेक होएगी।
कि आप इसी बच्ची को एक मार्गदर्शन मान लीजिए यार, कि आपको ये बता रही है कि किसी भी हालत में किसी भी तरीके से पढ़ाई को मत छोड़िए, आप अपने लक्ष्य को मत छोड़िए। और ऐसा ये सिर्फ एक एग्जाम्पल नहीं है, ऐसे बहुत एग्जाम्पल हैं। ऐसे कई बच्चे हैं जो इस परिस्थितियों में होने के बावजूद भी नीट क्रैक करते हैं, कई फिर भी नहीं कर पाते हैं। वैसी बात है, नहीं हो पाता है कईयों से, लेकिन फिर भी कई जी तोड़ मेहनत करते हैं, लगे रहते हैं, लगे रहते हैं। तो इट टोटली डिपेंड्स गट कितने हैं आपके अंदर, कितने गट्स हैं उस नीट को एग्जाम क्रैक करने के, कितने बेचैनी है आपके अंदर उसको पार करने के, उस नीट के एग्जाम को क्लियर करने की। और सिर्फ अकेला नीट का एग्जाम ही नहीं है, जिंदगी में बहुत सारे पड़ाव आते हैं, बहुत सारी स्टेजेस आती है, बहुत सारे लक्ष्य बनते हैं आपके। जो अभी जो आपका इस पड़ाव में, इस एज में जो आपका लक्ष्य है वो नीट है। आगे भविष्य में और चेंज होते जाएंगे, आपके टारगेट चेंज होते जाएंगे आपके। तो अभी आप अपने इस टारगेट को कितना अच्छे से अचीव कर पाते हैं वो आपकी मेहनत पर डिपेंड करता है। तो मेहनत करते रहो दोस्तों, फल आज नहीं तो कल जरूर मिलेगा ही मिलेगा। अगर आज नहीं मिलेगा, नीट का एग्जाम क्रैक नहीं होएगा, तो डेफिनेटली उसने ना कुछ आपके लिए कुछ बेहतरीन ही सोच रखा है। ठीक है, इसी बातों के साथ में पॉजिटिव हो जाइए, मेहनत करते रहिए। अगर ये मेहनत कर रहे हैं तो आपके पास इनसे आशा करता हूं इनसे ज़्यादा साधन होंगे। पढ़ाई नहीं छोड़नी है आपने, अगर इनसे भी कम है और पढ़ाई करनी है। Thank you so much.